दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। आज हम बात करेंगे प्यूरिफिकेशन ऑफ ब्लड के बारे में, यानी खून को साफ करने के तरीके के बारे में। दोस्तों, हमारी बॉडी एक गाड़ी की तरह होती है। जिस तरह एक गाड़ी के अंदर एक इंजन होता है, उसी तरह से हमारी बॉडी के अंदर अलग-अलग ऑर्गन्स होते हैं जो कि इस इंजन का काम करते हैं। आप पेट्रोल को या डीजल को कंपेयर कर सकते हैं हमारी डाइट से, और आप इंजन ऑयल को कंपेयर कर सकते हैं हमारे खून से। जिस तरह से आपकी गाड़ी की पीरियोडिक सर्विस कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ताकि आपकी इंजन के अंदर जो गंदा इंजन ऑयल है वो साफ़ हो सके, वो निकल सके और उसकी जगह नया इंजन ऑयल जा सके ताकि आपका इंजन अच्छे से काम कर सके। इसी तरीके से आपकी बॉडी के अंदर खून का साफ़ होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आपके जो ऑर्गन्स हैं वो सही से काम कर सकें। तो आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं, जहां मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसे कॉमन कॉजेज़ के बारे में जो कि आपके खून के अंदर गंदगी को यानी ख़राबी को पैदा करते हैं। इसके अलावा हम जानेंगे कि आपकी बॉडी कौन-कौन से ऐसे साइंस हैं, कौन-कौन से ऐसे लक्षण हैं जो आपको देती है, जिससे आप ये जान सकते हैं कि आपके खून के अंदर ख़राबी पैदा हो रही है। और लास्टली हम जानेंगे कि इस खून की ख़राबी को, इस टॉक्सिसिटी को आप कैसे दूर कर सकते हैं, कौन-कौन से तरीके होते हैं इसके। तो आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि आपको ब्लड प्यूरिफाई करना क्यों ज़रूरी है। देखिए, ब्लड एक ऐसी चीज़ है दोस्तों जो कि हमारे पूरी बॉडी के अंदर सर्कुलेट होता है और इसके अंदर जितने भी वाइटल न्यूट्रिएंट्स होते हैं हमारी बॉडी के या ऑक्सीजन होता है, ये पूरी बॉडी के अंदर तैरता रहता है और सभी ऑर्गन्स इस ब्लड से ही इन चीज़ों को एब्जॉर्ब करते हैं। अगर आपके ब्लड के अंदर इम्प्यूरिटीज़ बढ़ जाएंगी तो उसकी वजह से ब्लड के अंदर जो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी होती है वो घट जाती है और जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो पूरी मात्रा में आपकी बॉडी के अंदर नहीं घूम पाते हैं और इसकी वजह से आपके अलग-अलग ऑर्गन्स में अलग-अलग तरह की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर आपके ब्लड के अंदर इम्प्यूरिटीज़ पैदा हो रही हैं तो आपको इसका पता कैसे चलेगा। दोस्तों, आयुर्वेद में मानते हैं कि आपकी बॉडी के अंदर पित्त दोष बढ़ने की वजह से जो ब्लड के अंदर इम्प्यूरिटीज़ हैं वो पैदा होती हैं और पित्त दोष आपकी बॉडी के अंदर गर्मी पैदा करता है, यानी आपके खून को और ज़्यादा गर्म कर देता है। इसकी वजह से आपको अलग-अलग तरह की स्किन प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। आपकी बॉडी के अंदर अगर बार-बार फोड़े फुंसी की शिकायत होती है, अगर आपको एलर्जीज़ की शिकायत रहती है, अगर आपको सोरियासिस की शिकायत है या खुजली की शिकायत रहती है, तो ये एक क्लियर कट सिम्टम है जो कि आपके अंदर खून की खराबी की तरफ इशारा करता है। इसके अलावा क्योंकि आपके खून के अंदर गर्मी बढ़ जाती है तो उसकी वजह से आपको सर दर्द यानी हेडेक की शिकायत बहुत ज़्यादा रह सकती है। आपकी बॉडी में से हीट निकलने लगती है, आपके हाथ पैरों के अंदर से आग सी निकलने लगती है और आपका पेशाब जो है वो पीला पीला आपको आने लगता है।
दोस्तों, अक्सर लोग सोचते हैं कि जब आपके ब्लड में इम्प्यूरिटीज़ पैदा होती हैं तो उसका सारा का सारा इफेक्ट सिर्फ और सिर्फ आपकी स्किन पर पड़ता है, आपको स्किन डिसऑर्डर्स होने लगते हैं, जबकि ऐसा नहीं है, क्योंकि जो ब्लड है वो आपके पूरे के पूरे बॉडी में सर्कुलेट हो रहा है, यानी आपके बॉडी के हर एक ऑर्गन को आपस में कनेक्ट करता है ब्लड। और जब इसके अंदर इम्प्यूरिटीज़ पैदा होती हैं तो इसी वजह से धीरे धीरे ये इम्प्यूरिटीज़ आपकी बॉडी के दूसरे पार्ट्स के अंदर जमा होने लगती हैं और आपको बहुत सारी क्रॉनिक डिसऑर्डर्स जैसे कि डायबिटीज़ है या हार्ट डिजीज़ है या किडनी डिजीज़ है या अर्थराइटिस है, इस तरह की प्रॉब्लम्स भी पैदा हो सकती है। दोस्तों, अगर आप अपने ब्लड को प्यूरिफाई करना चाहते हैं तो सबसे पहली चीज़ है आपको अपनी डाइट का ध्यान रखना, क्योंकि जो भी खाना पीना आप खाते हैं उसका डायरेक्ट इफेक्ट आपके ब्लड के ऊपर पड़ता है। आपके ब्लड में अच्छी चीज़ें या बुरी चीज़ें जा रही हैं, ये डिपेंड करता है कि आप क्या चीज़ खा रहे हैं। दोस्तों, अक्सर देखा गया है कि जो लोग नॉन वेजिटेरियन होते हैं उनके अंदर ब्लड में इम्प्यूरिटीज़ ज़्यादा पाई जाती हैं। तो अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं, बहुत ज़्यादा नॉन वेज खाते हैं, तो आपको इसको कम कर देना चाहिए। दूसरा ये कि जो लोग ज़्यादा तला भुना खाते हैं, बहुत ज़्यादा स्पाइसी फूड खाते हैं, उनके अंदर भी ब्लड में इम्प्यूरिटीज़ होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो इनसे भी आपको बचना चाहिए। जो लोग बहुत कम पानी दिन भर में पीते हैं, बस सुबह ले लिया या शाम को एक गिलास पानी पी लिया या सिर्फ खाना खाने के साथ पानी लेते हैं, इन लोगों के अंदर भी ब्लड में इम्प्यूरिटीज़ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, तो पानी भी आपको ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए। ज़्यादा स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट में रहने से भी आपके अंदर कुछ ऐसे सब्सटेंसेस पैदा होते हैं जो कि ब्लड के अंदर टॉक्सिसिटी पैदा कर देते हैं। बहुत सारे लोग जो बहुत ज़्यादा प्रोसेस्ड फूड्स खाते हैं, चिप्स, बिस्किट, नमकीन और इस तरह के बेकरी आइटम ज़्यादा खाते हैं, स्पेशली आजकल हमारे बच्चे इस तरह की चीज़ें बहुत खाने लगे हैं, तो इसकी वजह से भी आपके अंदर ब्लड में टॉक्सिसिटी पैदा हो सकती है। बहुत ज़्यादा मीठा खाने से भी आपके अंदर ब्लड में ख़राबी पैदा होती है और बहुत ज़्यादा नमक का इस्तेमाल करने से भी होती है। तो ये वो सभी ऐसी चीज़ें हैं खाने पीने की जिनका आपको ध्यान रखना चाहिए ताकि आपके अंदर ब्लड में प्यूरिफिकेशन होता रहे, वो ख़राबी पैदा ना हो। दोस्तों, इस सबसे इंपॉर्टेंट और पहले स्टेप के अलावा चार और ऐसे स्टेप्स हैं जो कि आपको लेने ज़रूरी हैं अगर आप चाहते हैं कि आपका ब्लड पूरी तरह से प्योरीफाई हो जाए। सबसे पहला स्टेप है आपको रोज़ाना अनुलोम विलोम करना। अगर आप अपने ब्लड को प्यूरिफाई करना चाहते हैं तो अनुलोम विलोम इसके लिए एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। अनुलोम विलोम बेसिकली एक तरह का ब्रीदिंग टेक्निक है, एक तरह का योगा है जिसमें आपको अपनी एक नाक के एक साइड से इनहेल करना होता है और फिर उसे ब्लॉक करके दूसरे से आपको एक्सहेल करना है। फिर जिससे आपने एक्सहेल किया है उसी से आपको इनहेल करना है और दूसरे से आपको एक्सहेल करना है। इस तरह से आपको रिपीट करते जाना है। चलिए देखते हैं करके साथ में। आपको क्या करना है, अपने थंब लेना है और अपनी मिडिल फिंगर, इन दो चीज़ों को आपको इस्तेमाल करना है। थंब से आप अपना ये वाला नॉस्ट्रल दबा लीजिए और इससे आपको इनहेल करना है।
अब आपको अपनी मिडिल फिंगर से ये नोज़ बंद करनी है, इस नोस्ट्रिल को खोलना है और फिर इससे एक्सहेल करना है। इस तरह से आपको रोज़ाना 10-15 मिनट बैठ के अनुलोम विलोम ज़रूर करना है। अनुलोम विलोम करने से आपके ब्लड के अंदर जो ऑक्सीजन लेवल होता है वो बढ़ता है और इम्प्योरिटीज़ कम होती हैं और खून के अंदर गर्मी कम होती है। दूसरी चीज़ जिसका आपको ख़ास ध्यान रखना है वो ये कि रात का खाना आपको हमेशा हर कीमत पे सात बजे से पहले पहले खा लेना है और रात का खाना खाने के बाद आपको प्रीफरेबली 16 घंटे या कम से कम 14 घंटे का फास्ट करना है, यानी कुछ और चीज़ नहीं खानी है। फॉर एग्जाम्पल आपने मान लीजिए रात को सात बजे खाना खाया, ये खाना आपका हल्का होना चाहिए, बहुत हैवी आपको नहीं खाना है। सात बजे का खाना खाने के बाद अगर आप चौदह घंटे गिनेंगे तो अगले दिन नौ बजे आपको चौदह घंटे होंगे, तो अगले दिन नौ बजे तक आपको कुछ भी नहीं खाना है। इस दौरान आप पानी या लिक्विड्स वगैरह ले सकते हैं। ये बेसिकली एक तरह की इंटरमिटेंट फास्टिंग होती है और इंटरमिटेंट फास्टिंग जो है वो साइंटिफिकली प्रूवन वे है आपके ब्लड के अंदर इम्प्यूरिटीज़ को क्लियर करने के लिए। इसके अलावा आप अपने पंद्रह दिन के पीरियड के दौरान कम से कम एक बार फास्टिंग भी कर सकते हैं। पूरे दिन की फास्टिंग करने से भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। तो पंद्रह दिन में आप एक बार फास्टिंग करिए, आपको रोज़ाना सात बजे से पहले खाना खा लेना है और तीसरा आपको जो है अनुलोम विलोम करना है। इन तीन चीज़ों के अलावा एक होम रेमेडी भी है जो कि आप अपने घर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए चलिए अब इस होम रेमेडी के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, ब्लड प्यूरिफाई करने के लिए पहली होम रेमेडी जो मैं आपको बता रहा हूँ ये पूरी तरह से फ्री है, बहुत ही आसान है और कोई भी इसको आराम से इस्तेमाल कर सकता है। ये है दोस्तों नीम के पत्ते। आपको क्या करना है, सुबह सुबह जब आप उठते हैं तो सबसे पहले आपको खाली पेट नीम के पेड़ से पाँच छः पत्तियाँ तोड़नी है फ्रेश, उनको धो लेना है और उनको चबा चबा के पाँच छः पत्तियों को आपको खा लेना है। आपको अगर एक्टिव फॉर्म में इसको यूज़ करना है, यानी अगर आपको ऑलरेडी ब्लड में इम्प्योरिटीज़ बढ़ गई बढ़ी हुई हैं, आपको स्किन प्रॉब्लम्स हो रही हैं, तो आप इसको रेगुलरली इस्तेमाल कीजिए तब तक जब तक आपकी प्रॉब्लम्स ठीक ना हो जाएं। उसके बाद पीरियोडिकली अपने ब्लड को प्यूरिफाई करने के लिए आप हर महीने में कम से कम पाँच दिन रोज़ाना इस तरह से पाँच छः पत्ते नीम के लेके चबाने हैं। बस पाँच दिन अगर आप हर महीने इस तरह से करते रहेंगे तो आपका ब्लड पीरियोडिकली प्यूरिफाई होता रहेगा और उसमें कभी भी गंदगी पैदा नहीं होगी। अगर आप नीम के पत्ते इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं या आपको बहुत ज़्यादा कड़वे या बुरे लगते हैं तो उस केस में आप तुलसी के पत्तों की चाय भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा हल्दी वाला दूध भी बहुत अच्छा होता है ब्लड को प्यूरिफाई करने के लिए, तो उसको भी आप रेगुलरली इस्तेमाल कर सकते हैं। एक फूल होता है दोस्तों हिबिस्कस फ्लावर, जिसको गुड़हल का फूल बोलते हैं। ये भी blood purification के लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ है। ये आपके खून के अंदर, बॉडी के अंदर तरावट और ठंडक पैदा करता है और खून की गर्मी को और गंदगी को कम करने का काम करता है। गुड़हल के जो फ्लावर्स होते हैं, यानी जो हिबिस्कस फ्लावर्स हैं, ये आपको आराम से आसपास अपने मिल जाएंगे। अगर आपके आसपास इसका पौधा नहीं है तो आजकल ड्राइड फॉर्म में भी ये मिल रहे हैं। बहुत सारी वेबसाइट्स पर, अमेजन वगैरह पे आपको ड्राइड हिबिस्कस फ्लावर मिल जाएंगे, तो इनको आप ड्राइड फॉर्म में ले लीजिए।
इसको आपको उबाल के इस्तेमाल करना है। अगर आपने ड्राइड लिए हैं तो क्या करना है, एक टेबल स्पून ये ड्राइड फ्लावर्स आपको लेने हैं और डेढ़ ग्लास पानी में इनको आपको डाल के उबालना है। अगर आपके घर के आसपास इसका पौधा भी है तो आप क्या करेंगे, आप ड्राइड नहीं लेंगे, आप फ्रेश ले लीजिए, तीन चार फूल इसके तोड़ लीजिए और उनको पानी में डाल के आप डेढ़ गिलास पानी में उबाल लीजिए। उबालना आपको तब तक है जब तक ये पानी आपका आधा ना रह जाए, यानी थ्री फोर्थ ग्लास ना रह जाए, तब तक आप इसको उबालिए। उबालने के बाद इसको आप छान लीजिए, एक गिलास के अंदर डालिए और इसके अंदर आप चाहें तो शहद या मिश्री मिला सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी पी सकते हैं, टेस्ट में ये अच्छा होता है। तो इसको आप रोज़ाना दिन में एक या दो टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको आप गरम-गरम भी इस्तेमाल कर सकते हैं या ठंडा कर कर या फ्रिज में रख के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सभी के साथ शेयर करिए ताकि सभी लोग इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। मैं डॉक्टर सलीम आपसे फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.